हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल में फ्री फायर या फिर free fire max को ओपन करने जा रहे हो और ओपन करते समय इस तरीके का लोडिंग स्क्रीन आपके में आता होगा और कुछ समय के लोडिंग होने के बाद इसमें download failed retry करके एरर आ जाता है और उसके बाद कुछ भी आगे नहीं बढ़ता। मैं कुछ समय वेट करके आपको दिखाता हूँ, मेरे में अभी वैसा ही प्रॉब्लम आ रहा है। तो देख लीजिए दोस्तों, मैं कुछ टाइम वेट किया, उसके बाद मेरे में download failed retry करके एरर आ गया है और इसको अगर मैं ओके पे क्लिक करूंगा फिर से लोडिंग होने का कोशिश करेगा, लेकिन लोडिंग पूरा नहीं हो पाता है और इसमें फिर से वैसे ही एरर आ जाता है। और मेरे में इंटरनेट भी ऑन है, उसके बाद भी ऐसा एरर मेरे में बार बार आ रहा है। ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम होगा दोस्तों, आपको वीडियो को लास्ट तक देख लेना है, बहुत ही अच्छा वीडियो रहेगा, आपका प्रॉब्लम पूरा पूरा सॉल्व हो जाएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी देख लीजिए फिर से download failed retry आ गया और ओके पे क्लिक करूंगा तो इसमें फिर से वैसे ही शो होता है। तो यहाँ पर से ये problem solve नहीं होगा। प्रॉब्लम क्या रहता है वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए यहाँ पर से हम लोग को होम स्क्रीन में जाना है और ये free fire max को हम लोग को पूरा पूरा यहाँ पर से क्लियर कर देना है मिनिमाइज से। अब उसके बाद ये download failed retry का प्रॉब्लम तब आता है जब हमारे फ्री फायर या फिर free fire max को बिल्कुल भी इंटरनेट नहीं मिल पाता, मतलब बहुत ही स्लो रहेगा। अगर आपका डेटा खत्म हो चुका है तब भी फ्री फायर ओपन हो जाता है, लेकिन उसके बाद भी अगर और भी उससे स्लो रहता है तब जाकर के download failed retry का एरर आता है। तो एक बार आपको इसको लॉन्ग टेप करना है, ऐप इन्फो में जाना है और ये जो सेटिंग बताने वाला हूँ ये किसी किसी मोबाइल में मिलेगा। अगर आपका रेडमी या फिर पोको का मोबाइल होगा तो उसमें ये सेटिंग रहता है। ऐप इन्फो में आने के बाद रेस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस का एक सेटिंग दिखाई देगा, इसको आपको टैप करना है। ये तीनों के तीनों यहाँ पर चेक होना चाहिए, मतलब तीनों से आपको इंटरनेट मिलना चाहिए। जैसे वाईफाई हो गया, सिम वन, सिम टू, सभी से इंटरनेट मेरा मिल रहा है तो मैं किसी से भी कनेक्ट रहूंगा तो हमारे फ्री फायर को इंटरनेट मिलेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इसको एक बार चेक कर लेना है। अगर कोई यहाँ पर से हट चुका है और उसके बाद आपके में प्रॉब्लम आ रहा है तो आप उसी सिम में इंटरनेट चलाने की कोशिश कर रहे होंगे तब प्रॉब्लम आ रहा होगा, तो इसको आपको एक बार चेक जरूर से कर लेना है। अगर आपके मोबाइल में ऐप इन्फो में ये वाला सेटिंग आपको देखने को ही नहीं मिलता तो यहाँ पर से बैक चले जाना है। अब सिंपल आपको ये काम करना है दोस्तों, आपको अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके फिर से ऑन कर लेना है और उसके बाद कुछ समय वेट करने के बाद फिर से free fire max को ओपन करना है या फिर फ्री फायर को ओपन करना है। अगर छोटा मोटा कोई नेटवर्क का प्रॉब्लम होगा तो वो सॉल्व हो जाएगा और आपका फ्री फायर अच्छे से चलने लगेगा। लेकिन अगर इससे आपका problem solve नहीं होता तो आपको नेटवर्क को चेंज करना पड़ेगा। जैसे एयरटेल से अभी मैं चला रहा हूँ, इसको मैं जियो में अभी चेंज कर लेता हूँ और उसके बाद हम फ्री फायर को ओपन करने का कोशिश करेंगे। तो अभी के टाइम पे मैं देखा कि मेरे एयरटेल सिम में ही वैसा प्रॉब्लम आ रहा था और जैसे ही मैं जियो पे इसको चेंज करता हूँ उसके बाद ये ओपन हो जा रहा था मेरा फ्री फायर। अभी देखिएगा ये जियो पे तुरंत की तुरंत ओपन हो जा रहा है। तो ऐसे ही आपके में भी प्रॉब्लम हो सकता है, कभी कभी सर्वर का भी प्रॉब्लम रहता है, किसी सिम में ऐसा प्रॉब्लम आते रहता है। अगर आपके पास दूसरा नेटवर्क अवेलेबल ही नहीं है, मतलब जियो में अगर प्रॉब्लम आ रहा है और आपके पास एयरटेल नहीं है, तो फिर आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। उस एप्लीकेशन का नाम है डीएनएस चेंजर नाम से। ये एप्लीकेशन आपको फर्स्ट में ही मिल जाएगा जैसे ही आप गूगल प्ले स्टोर में सर्च करेंगे। उसके बाद इसको ओपन करना है।
अब इसको हम लोग ओपन करेंगे तो इसमें दो तीन डीएनएस मैं बताता हूँ, उन्हीं को आपको कनेक्ट करना है, उसके आपका आईडी में कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, मतलब बैन वगैरह नहीं होगा। एक तो है गूगल का ही डीएनएस है, तो गूगल के डीएनएस से कोई भी आईडी बैन नहीं होगा। और एक क्लाउड फ्लेयर करके है, इसको भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। इन दोनों में से जिससे भी आपका कनेक्ट होता है उससे कनेक्ट कर सकते हैं, इससे आपका आईडी कभी भी बैन नहीं होगा। सिंपली यहाँ पर स्टार्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने एक एड आएगा, एड को आपको क्लोज करना है। फिर आपका कनेक्शन सक्सीड करके यहाँ पर दिखाई दे रहा है, मतलब कि कनेक्ट हो चुका है। जब ये पूरा पूरा कनेक्ट हो जाता है उसके बाद आपका जो भी सिम में प्रॉब्लम आ रहा था वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। बस आपका उस दिन का इंटरनेट खत्म नहीं हुए रहना चाहिए, तब जा करके ओपन होगा। इंटरनेट खत्म हो जाए रहेगा तब तो ऐसे ही इंटरनेट स्लो हो जाए रहता है, फिर दूसरे दिन आपको ट्राई करना है। तो अभी देखिए मेरा एयरटेल सिम में भी ये पूरा पूरा ओपन हो जा रहा है, कोई भी प्रॉब्लम हम लोग को देखने को नहीं मिल रहा है। और आपको एक बार और कंफर्म कर लेना है, ऊपर में जो नोटिफिकेशन बार होता है वहां पर वीपीएन करके लिखा आना चाहिए, जहां पर नेटवर्क शो होता है वहीं पर लिखा रहता है, तो वो जरूर से होना चाहिए, तभी जा करके डीएनएस से कनेक्ट रहता है। अब इतना सबको आप ट्राई करेंगे दोस्तों तो आपका प्रॉब्लम हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। और मान के चलिए डीएनएस सर्वर से आप कनेक्ट कर रहे हैं, उसके बाद भी आपके में बात नहीं बढ़ रहा है, आपके में वैसे ही प्रॉब्लम आते ही रह रहा है, तो उस सिचुएशन में आप वीपीएन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर वीपीएन इंडिया करके एक वीपीएन है प्ले स्टोर में, इसी को आप डाउनलोड कीजिएगा। इसमें ओरिजिनल वीपीएन है इंडिया के सर्वर का, तो उससे आप कनेक्ट कर सकते हैं, उससे भी आपका आईडी बैन नहीं होगा और आपके फ्री फायर में जो भी नेटवर्क का प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। सो I hope दोस्तों इस वीडियो में जितना टिप्स बताया हूँ उन सभी को अप्लाई करने के बाद आपका भी प्रॉब्लम पूरा पूरा सॉल्व हो जाएगा और आप आराम से फ्री फायर गेम को खेल पाएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए यार अब मिलते हैं हमारे किसी और वीडियो में, अभी के लिए सभी को बाय बाय।